हाज का हमारा वीडियो है मतन कीमा समोसा इसके लिए 400 ग्राम मतन कीमा 1 ग्रीन चिल्ली सॉल्ट जिंचर गार्लिक पेस्ट आलू कोरियांडर आठा बन कप बन कप माइदा ग्रीन पीस टर्ले ओनियन्स टू ओनियन्स अब हम आठा मिला के डव बना के रहेंगे आठा एंड माइदा दो अच्छे से आठ करके इसमें थोड़ा सा सॉल्ट और ये आठ करेंगे वाटर एड़ करके इसको अच्छे से मिक्स करनी है देखिए इसको हम 15 मिनिट रच्छ में रहेंगे अब एक पैन लेके और एक करके और हीट होने के बाद मदन खीमा एड़ करेंगे इसको अच्छे से ड्राइ करनी है अब इसमें जिंजर गर्लिक पेस्ट एड़ करके अच्छे से सॉट करनी है तर्मरी क्याट करेंगे इसको अच्छे से सॉट करके ड्राइ करनी है देखिए यह तो ड्राइ हो गया अब हम इसमें सॉल्ट एड़ करेंगे अब हम इसमें इसमें सॉट करो अच्छे सर्फे पर इसमें पर अच्छे करेंगे इसमें सॉट्स अच्छे सॉट्स अब हमादी अब वन कप और रेट करके खाइमे को अच्छे से पकाना है देखिए यह अच्छे से पक चुका है अब हम आलू एड़ करेंगे आलू को छोटे छोटे पीसे कट करके एड़ करना है अब टू मिनिट सौट करके इसको अच्छे से पका लेंगे अब हम माटर एड़ करेंगे अब हम इसमें थोड़ा से धनिया और जीरा पॉडर एड़ करेंगे क्यूंकि इसका फ्लेवर बहुत अच्छा रहता इसलिए इसको हाई फ्लेम में अच्छे से पका लेंगे यह जो मिक्सर है यह बहुत ड्रई होना है अधरवाइस समोसा नहीं बनेगा अब हमीस में रेड़ चिल्ली पॉड़र एड़ करेंगे वन टीस्पून रेड़ चिल्ली पॉड़ अब इसको अच्छे से एक प्री मिनिट शॉट करेंगे अब बनेगे देखिए यह तो अच्छे से ड्राई हो गया था इसमें फ्लेवर के रिए थोड़ा सा गरम मुसला एड़ करी थी मैंने यह तो आप्शनल है फाइनल में ग्रीन चिल्ली एंड ओनियन्स एड़ करना है इसको ज्यादा देर नहीं पकाना एक वन मिन अच्छे से पका लेना क्योंकि प्यास इसा ही रहना है समूजे में एंड फाइनली कुलियांडर देखिए यह तो हो गया अब हम इसको थंडा करेंगे जब तत समोसे के लिए आटा नीट करेंगे स्थाइब करेंगे यह तो मैंने ट्राइंगल शेव में बना रही हूँ यह तो थोड़ा डिफ्रेंट है अब अच्छे से रॉच करेगा क्यों सकति। अच्य हो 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 हुआ conferences! बनाो नह मैंत। अच्यो मेंतॊे डाईश्छ धुष झानके नहा हो तोस्ताइश्घ यह तोस्ति। आड़सेंगल तोस्तिill तो यह इसे छोटे पापड के तरह राउंड राउंड बनाया अब इसमें हम एक कूल मिक्शर है यह फिल करेंगे देखिए इसका फोल्डिंग बहुत आसान है इसको इसको बहुत सिंपल एंड इजी है अब हम एक कड़े में ओईल लेके डी फ्राइंग के लिए ओईल हीट करेंगे ओईल हीट होने के बाद यह जो समों से है यह लीफ्राइंगे फ्लेम हाइपो मत रखना इंडियों प्लेम रखना अधरवाइस यह चल जाएगा अब करेंगे चिर जाएपो किराएपो इसका बहक करेंगे कि फ़र वह दींग आर इंड वद्ट कर दो कर दो देखिए यह तो पक चुकी है गोल्डेन ब्राउन कलर आने के बाद इसको टिश्यू में निकाल लेंगे जो एक्सेस ओईल है वो जले जाएगा सबी को ऐसे ही फ्राइ कर लेना है देखिए फ्रेंड्स टेस्टी टेस्टी माइटन खीमा समसा यह तो रेडी हो गए देखिए यह तो बहुत होट है और देस्टी थैंक यू थैंक यू वाचिन माई वीडियो झाल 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 झाल